Hello everyone, welcome back to my channel. Friends, आज की इस वीडियो में हम बनाने वाले प्लेटेड designer blouse और इसे बनाने के लिए हमने यहाँ पे लाइनिंग यूज़ किया है वन मीटर और साटन फैब्रिक हमने 80 सेंटीमीटर यूज़ किया है और जो नेट फैब्रिक है वो हम वन मीटर यूज़ करने वाले हैं। ये देखिए, तो नेट जो नेट फैब्रिक है उसमें इस तरह से वर्क दिया हुआ है, ये heavy work है। तो स्लीव्स तो हम इसी की बनाने वाले हैं, नेट फैब्रिक की वर्क वाली, और जो फ्रंट वाला पार्ट रहेगा वो हम प्लेन बनाएंगे और बैक में हम डिज़ाइन डालेंगे और इसे वर्क वाले फैब्रिक पर बनाएंगे। तो इसे हमें पहले पेपर पर मार्किंग करनी है। तो यहाँ पर सबसे पहले शोल्डर ले लेना है। शोल्डर लेंगे हम 5.5 इंच, आर्मोल लेना है हमको 6 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा 36 का fourth part 9 inch, 2 inch margin के लिए। इसकी टोटल लेंथ ले लेनी है। टोटल लेंथ हम यहाँ पर रखेंगे 15 इंच और 1 इंच प्लस कर लेना है मार्जिन के लिए, तो 16 इंच लेना है। यहाँ पे हमें वेस्ट लेनी है 7.5 इंच, 30 का फोर्थ पार्ट, 2.5 इंच टक्स के लिए और 2 इंच मार्जिन के लिए। ये देखिए 2.5 इंच टक्स और 2 इंच मार्जिन के लिए लिया है। 1 इंच से गोलाई देनी है आर्म होल के साइड पर। नेक की विड्थ हम 2.5 इंच रखेंगे। नेक की लेंथ हम 7 इंच रखेंगे। एक बॉक्स बनाएंगे, उसमें वी लीफ नेक ड्रॉ करेंगे। टक्स पॉइंट ले लेना है 10.5 इंच पर। टक्स पॉइंट 10.5 इंच पर लिया, यहाँ से 3.5 इंच, यहाँ से 3 इंच, डार्ट के लिए 2.5 इंच। इस तरह से लाइन को ड्रॉ करना है और शेप देना है। 1 इंच स्ट्रेट करके शेप दिया। यहाँ पर 0.25 इंच का शेप, इन दोनों को मेज़र कर लेना है। कोई भी पार्ट छोटा बड़ा हो तो उसके बराबर कर देंगे। यहाँ पर प्रिंसेस कट का शेप देना है और यहाँ पर हमने इसकी मार्किंग कर ली है, इसको हम कट करेंगे। ये वाला पार्ट भी कट कर देना है। ये देखिए इस तरह से लाइनिंग फैब्रिक पर हम इसकी मार्किंग करेंगे। तो पहले हमें एज it is marking करनी है इसकी। टक्स पॉइंट की भी मार्किंग कर लेनी है क्योंकि हमें इसमें पैड भी अटैच करना है। यहाँ पे हाफ इंच का मार्जिन ऐड करना है।
दूसरे साइड भी हाफ इंच का मार्जिन ऐड करेंगे। इसको कट कर लेंगे। कट कर लिया, बैक पार्ट की मार्किंग करनी है तो हुक जो है वो बैक में ही रखेंगे, तो उसके लिए हाफ इंच की मार्किंग कर लेनी है। एक लाइन हमने फैब्रिक को स्ट्रेट करने के लिए की है और दूसरी मार्किंग हमने आई हुक की पट्टी के लिए की है। यहाँ से शोल्डर ले लेना है 5.5 इंच, यहाँ से आर्म होल आएगा। हमारी यहाँ पर चेस्ट नहीं बन पाएगी तो इसलिए हम यहाँ पर शोल्डर ले रहे हैं। शोल्डर ही आएगा 5.5 इंच, यहाँ से आर्म होल आएगा 6 इंच। चेस्ट का फोर्थ पार्ट आएगा 9 इंच, 2 इंच मार्जिन के लिए लेंगे। टोटल लेंथ हमें यहाँ पर ले लेनी है 16 इंच। वेस्ट जो है वो 7.5 इंच है, 2 इंच मार्जिन के लिए। बैक टक्स इसमें हम नहीं ले रहे हैं क्योंकि जो पीछे के साइड पर हम फैब्रिक लगाएंगे वो वर्क वाला होने वाला है, इसलिए हमें बैक टक्स नहीं लेना है। इसको हमने कट किया। अब ये वाला जो है बैक वाला कट कर लिया, ये फ्रंट वाला ही हमने डबल कट किया था, ये वो वाला पार्ट है और इसमें हमें अब प्लेट्स डालनी है। ये देखिए इस तरह से 4 से 5 प्लेट्स हमने ले ली हैं। अब इनको हम कट करेंगे। ये देखिए अब साटन फैब्रिक को हमें डबल करके रखना है और इस तरीके से हम इसकी मार्किंग करेंगे। तो जो इनकी टक्स जो हमने यहाँ पर प्लेट्स डाली हैं उनकी जो वेट है वो हमने 3 इंच रखी है। ठीक है, सभी की डिस्टेंस हम थ्री थ्री इंच रखने वाले हैं। और पहले आपको इस तरह से अच्छे से पिन अप कर लेना है। इस तरह से अच्छे से सेट करेंगे और डिस्टेंस हम थ्री थ्री इंच ही रखेंगे। ये देखिए इस तरह से हमने इसको कट कर लिया है। अब यहाँ पर हमें इस तरीके से कट लगा लेना और सेंटर से आपको इसको पैक ही रखना है। मेरे पास यहाँ पर फैब्रिक नहीं था क्योंकि मैंने इस जो फैब्रिक है उसका lehenga भी बनाया है तो उसमें इतना ही फैब्रिक बचा था तो मुझे जॉइंट लेना पड़ा। लेकिन जो हमारे नेट के फैब्रिक के पैचेस हैं वो हम इसमें लगाने वाले हैं तो वो नहीं दिखेंगी। अब ये हमारी स्लीव्स है, स्लीव्स को हमें एक एक करके निकालना होगा। तो स्लीव्स की टोटल लेंथ हमें 24 इंच रखनी है। हाफ इंच सिर्फ इसमें हमने मार्जिन का ऐड किया है ऊपर के साइड के लिए। आर्म होल हमारा 9 इंच है, 4 इंच पर हम इसे डाउन करेंगे।
यहाँ से स्लीव्स राउंड जो भी है उसका वो ले लेना है और टू इंच मार्जिन के लिए ऐड कर देना है। इस तरह से हम स्लीव्स को कट करेंगे। सेम इसी तरीके से दूसरी स्लीव्स भी हमें कट कर लेनी है। तो पहले हमें बैक पार्ट की मार्किंग करनी है, तो हमें यहाँ पर नेक की विड्थ रख लेनी है two point seventy five inch, ten inch रख रहे हैं। यहाँ पर एक बॉक्स बनाएंगे, इसमें वी लीफ नेक ड्रॉ करेंगे। नीचे के साइड हमें यहाँ पे 2.5 इंच पे मार्क करना है, नीचे के साइड से शेप देना है। इसको कट करेंगे। तो पहले हमने साटन फैब्रिक रखा, उसके ऊपर हमने नेट फैब्रिक रखा और फिर हमने कॉटन फैब्रिक रखकर इसको नेक को स्टिच कर देना है। ये देखिए, तो हमने यहाँ पर इसको स्टिच कर लिया है। अब यहाँ पर हम हुक की पट्टी लगाएंगे। तो लाइनिंग फैब्रिक को हमने डबल करते हुए स्टिच किया है और इस तरह से स्टिच करेंगे उसके ऊपर से, और एक स्टिच इसको फोल्ड करते हुए करेंगे। तो हुक की पट्टी कंप्लीट हो गई है। आई की पट्टी लगानी है, इसको विड्थ में हमने थ्री इंच का रखना है। साइड से इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच करेंगे। ये देखिए, इसको इस तरह से फोल्ड करते हुए स्टिच कर दिया है। तो बैक पार्ट हमारा कंप्लीट हो गया है। अब फ्रंट वाला जो पार्ट था उसको सेंटर से हमने साटन फैब्रिक को स्टिच किया और नेक को इस तरीके से सेट करना है और इसको स्टिच करना है। कट लगाएंगे इसमें।
एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से कर लिया, नेक को स्टिच कर लिया है। जो प्रिंसेस कट वाले पार्ट है उनको हम स्टिच करेंगे। पैड लगाना है, पैड में हमने प्लस का साइन बना लिया है सेंटर पर, उसको हम इस तरीके से स्टिच कर देंगे। ये देखिए इस तरह से। अब इसमें हमें प्लेट्स डालना सीखना है, तो किस तरह से प्लेट्स डालते हैं, तो देखिए इस तरह से हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। बस इसे अच्छे से सेट करना है हमें। तो इस तरह से हमें प्लेट्स को सेट कर लेना है। यहाँ से देखिए ये कट जाएगा तो ये जो आड़ी टेढ़ी प्लेट्स हो रही है ऊपर के साइड पर वो हट जाएगी। बस हमें यहाँ पर यहाँ से इस तरह से अच्छे से सेट कर लेना है। तो हमने इसको सेट कर लिया इस तरीके से। अब इसे हम यहाँ से स्टिच कर देंगे। बाकी साइड से भी स्टिच करके एक्स्ट्रा फैब्रिक कट करना है। दूसरे साइड पर भी स्टिच करेंगे, साइड का एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देंगे। कट कर दिया है। अब सेंटर पर हम एक मार्क करेंगे। ये देखिए यहाँ पर इस तरीके से वी शेप देना है, क्योंकि यहाँ पर हम इसमें बेल्ट अटैच करेंगे। यहाँ पे इस तरह से कट लगा लेना है। एक स्टिच हम लाइनिंग फैब्रिक के ऊपर से कर देंगे। इसे अंदर के साइड फोल्ड करेंगे।
ये देखिए, इस तरह से पट्टी को लगाकर कंप्लीट कर दिया है। अब हमें बेल्ट को कट करना है तो पहले एक स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे। यहाँ से 3.25 इंच, यहाँ पर हमारी वेस्ट का फोर्थ पार्ट और वन इंच प्लस किया है। यहाँ से हम टू इंच लेंगे। इस तरह से पहले स्ट्रेट लाइन ड्रॉ करेंगे और यहाँ से शेप देंगे। इसको हमें कट कर लेना है। कट करने के बाद यहाँ पर हम इसको इस तरह से थोड़ा सा स्टिच करेंगे ताकि इसका जो शेप है वो प्रॉपर दिखे। तो पहले हमें साटन फैब्रिक लेना है, उसके ऊपर नेट फैब्रिक रखेंगे और उसके ऊपर हम कॉटन फैब्रिक रखकर इसको ऊपर नीचे से स्टिच करेंगे। यहाँ से हमें एक्स्ट्रा फैब्रिक कट कर देना है। कट लगाएंगे यहाँ पर। इसको हमें पलटना है। ये देखिए, इस तरीके से हमने इसको पलट दिया है। इसके जो कॉर्नर है वो निकाल देना है अच्छे से।
ये देखिए बेल्ट को कंप्लीट कर दिया। अब यहाँ पे इसके जो पेच हैं यानी कि जो फ्लावर वगैरह है उसको हम कट करेंगे। अब यहाँ से लाइटर की हेल्प से हम इस तरीके से इसको अच्छे से फिनिशिंग दे देनी है साइड से। इस तरह से डिज़ाइन को कट कर लेना है। और अभी सारे डिज़ाइन जो है वो हम यहाँ पर ब्लाउज़ पे इस तरह से ग्लू से चिपका देंगे। यहाँ पर हमने देखिए बेल्ट भी लगा ली है इस तरह से। और अब हम यहाँ पर शोल्डर को स्टिच करेंगे। शोल्डर को स्टिच करने के बाद स्लीव्स को जॉइन कर देना है। ये देखिए इस तरह से हमने स्लीव्स को स्टिच कर दिया है। अब इसके ऊपर से यहाँ पर फैब्रिक को अंदर के साइड करते हुए स्टिच लगाएंगे, क्योंकि बाहर के साइड जो फैब्रिक दिखेगा वो अच्छा नहीं लगेगा, तो इसलिए हम इसको अंदर के साइड फोल्ड करते हुए स्टिच कर रहे हैं। अब हमें फिटिंग लगानी है। सेंटर से हम चेस्ट के फोर्थ पार्ट पर मार्किंग करेंगे। वेस्ट का फोर्थ पार्ट लेना है और इस राउंड का हाफ लेना है। तीनों मार्किंग को मिलाते हुए हम फिटिंग लगाएंगे।
ये देखिए फिटिंग लगा ली है। अब ये जो पेच हमने लगाए थे हमको इस तरह से सुई धागे से इसको टक करना है। अगर हम टक नहीं करेंगे तो क्या होगा, जो ग्लू है अगर हम इसको वॉश करेंगे तो वो निकल जाएंगे। तो इसलिए हमें इसको यहाँ पे इस तरह से पक्का कर देना है, जिससे ये कभी भी नहीं निकलेंगे और हमें कोई प्रॉब्लम भी नहीं होगी। तो सारे जो पैचेस हमने लगाए हैं उनको हम इसी तरीके से टक कर देंगे सुई धागे से। ये देखिए इस तरह से। फ्रेंड्स, ब्लाउज़ बनकर कंप्लीट हो गया है। आई होप कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक शेयर एंड कमेंट ज़रूर करिएगा और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा। Thank you.